किसान भाइयों नमस्कार, Malwa Farm में सभी किसान भाइयों का स्वागत है। Gurwinder Dairy Farm पे आज हम आए हुए हैं। गर्मी का जो सीजन है बिल्कुल अपनी पीक पे है। टेम्परेचर पंजाब की बात करें 47, 46 के अराउंड पंजाब का टेम्परेचर चल रहा है। तो ऐसे में पंजाब की गायें हैं जो 30 लीटर, 40 लीटर, 50 लीटर जितना दूध देती है उतना दूध दे रही है। पंजाब के फार्मर कैसे दूध मेंटेन कर लेते हैं, हालांकि थोड़ा बहुत तो दूध कम हो जाता है, ऐसा नहीं है कि जो 50 वाली है वो 20 पे या 25 पे आ जाए। तो वो दूध मेंटेन कैसे करके रखा जाए गर्मी में गाय का दूध, पहले तो रीज़न क्या है, क्यों कम होता है, उसके बाद उसके सोल्यूशन क्या है, उसके बारे में आज की वीडियो में डिस्कशन करेंगे। गायें कोई भी चलाकर नहीं दिखाई जाएगी, सिर्फ और सिर्फ नॉलेज की वीडियो है। तो गुरविंदर के साथ मुलाकात करवाने से पहले इनके काम के बारे में बता दें। पंजाब में मंडी डबवाली पे इनका फार्म है। यहाँ से पूरे भारत में गायें सप्लाई करते हैं। HF ब्रीड और जर्सी ब्रीड आपको यहाँ पे मिल जाएगी। स्क्रीन पे जो नंबर आ रहा है वो गुरविंदर डेयरी का नंबर है। अगर आपने गायें खरीदनी है तो इनके साथ संपर्क कर लेना। गुरविंदर भाई नमस्कार।
नमस्कार सर जी।
तो मेरा सवाल आपने भी सुन लिया, जैसे गर्मियों में सबसे पहले तो ये बताओ कि दूध कम होने के रीज़न क्या है, उसके बाद उसे मेंटेन कैसे रखा जाए, उसके बारे में जो किसानों के डाउट है वो क्लियर करो जी।
तो सभी भाइयों को नमस्कार, एक बार फिर से मैं नमस्कार कहता हूँ। तो आज का जो विषय है, हम स्पेशल वीडियो बना रहे हैं क्योंकि बहुत सारे कस्टमर के कमेंट भी आ रहे थे भी हमारा दूध कम पड़ गया, हमारी गाय को, हमारी गाय का टेम्परेचर अप रहता है, हमने इंजेक्शन लगा लिया, उसको ये कर लिया। तो मैं आपको मैं बताना चाहूँगा भी बड़ी मैसेज आने के बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। क्या होता है कि जो पंजाब का या कहीं का भी टेम्परेचर लगाएंगे तो ऑलमोस्ट सेम रहता है, 45 के समथिंग टेम्परेचर है। तो जिस वजह से टेम्परेचर हाई होने से इनका बॉडी का जो टेम्परेचर है वो भी एक दो पॉइंट अप हो जाता है सर। टेम्परेचर हाई होने से तो इनका ब्लड सर्कुलेशन है जो तेज़ हो जाता है, इनकी हार्ट बीट तेज़ हो जाती है, तो ये हाफने लग जाती है, हाफने लग जाती है, जैसी जीभ बाहर निकालने लग, निकाल के हाफने लग जाती है। तो ऐसे ही आप गर्मी की वजह से हम खुद भी बोलेंगे ना तो हम भी एक खाना खाएंगे तो वो कम खाते हैं, भी बोलते हैं गर्मी बहुत ज़्यादा, हमसे ज़्यादा खाना खाया नहीं जाता। तो ऐसे ये है जिस हिसाब से इसका ब्लड ब्लड सर्कुलेशन तेज हो जाता है, हार्ट बीट बढ़ जाती है, तो जो खाना फिफ्टी परसेंट कर जाती है। फिफ्टी परसेंट करने के बाद हम बोलते हैं भी कल तो इसने इतना खाया तो आज इतना खा रही है। तो हम एक डॉक्टर को कॉल करते हैं, डॉक्टर को कॉल करते हैं, वो भागते भागते आते हैं, एक दो एंटीबायोटिक लगा जाते हैं, एक फीवर का पैरासीटामोल लगा जाते हैं। तो होता तो इसका बॉडी का टेम्परेचर होता है, वो उसको हम फीवर नहीं मानते क्योंकि एनवायरनमेंट ही ऐसा, हम खुद का भी टेम्परेचर चेक करेंगे तो एक पॉइंट वैसे ही बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा रहेगा। तो ऐसे एंटीबायोटिक लगा जाते हैं, कुछ तो उन्होंने गर्मियों की वजह से दूध तोड़ना था, कुछ वो इंजेक्शन लगाते हैं उनकी वजह से दूध टूट जाता है।
उनकी वजह से दूध टूट जाता है तो हम परेशान हो जाते हैं। तो हम उनको कैसे रख रखाव करें भी ताकि उनका दूध ना टूटे, कैसे मेंटेन करें? और अगर दूध टूट भी गया तो एक आधा पॉइंट उसको कैसे आप बचा करें, उसके बारे में आपको मैं स्पेशल बताने वाला हूँ। तो वहाँ पे एनिमल भी बहुत कोशिश करता है सर अपना टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए। जब वो हाफता है, उसके अंदर से जो गर्माइश निकलती है, उससे क्या होता है, उसका बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन करने का क्षमता रखता है। तो हम गर्मी में क्या करें, पहले तो पहले प्लस पॉइंट है, हम गर्मी में इनको बाँध के मत रखें। बाँध के जैसे मान लो हमने रखा हुआ है अभी, क्योंकि एक तो वैसे हीट है और एक प्लस जब ये इकट्ठी रहती है, इनकी हीट डबल हो जाती है, हीटिंग पॉइंट डबल हो जाता है, तो इसका ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो जाती है, तो वहाँ पे आप इसको गर्मी का स्ट्रेस और बढ़ जाता है, क्योंकि गाय में इतनी हीट हो जाती है, हीट से हीट से बढ़ते बढ़ते हीट बढ़ जाती है। दूसरा हमारा क्या रहता है, टाइम फिक्सिंग रहता है, हम मॉर्निंग वाटर पिलाए या इवनिंग वाटर पिला दिया, दिन में वाटर पिला दिया, हमारा तीन टाइम पिला देंगे, तीन टाइम पिला देंगे, तो उसका क्या रहता है, गाय बंदी बंदिश में रहती है। तो गर्मी में आप ज़्यादातर खुला छेड़ो, जहाँ पे उसने बैठना है, पानी दिन से आगे, जहाँ तो उसके आगे रखे हो, तो जहाँ उसको दिन में पाँच छः बार पानी पिए, जितना पानी पिएगा उसका डिहाइड्रेशन कम होएगा, बॉडी में टेम्परेचर थोड़ा बहुत ब्लड सर्कुलेशन ठंडा पड़ेगा, उसकी हार्ट बीट डाउन जाएगी, तो गाय थोड़ी बहुत ही गर्मी कम मानेगी। दूसरा मैं आपको बताना चाहूँगा, कई भाइयों का सवाल आता है भी गर्मी की वजह से हमारी गाय रुकती नहीं है, तो उनको बोलना चाहूँगा भी इनका टेम्परेचर इतना अप हो जाता ना, अगर आप अगर आप इसके अंदर हाथ डालोगे तो आपका हाथ जल जाएगा, ऐसी गर्मी रहती है। क्योंकि मैं बहुत सारी गाय में जब हम बच्चा निकालते हैं तो हाथ डालना पड़ता है, कभी भी अड़ अड़क जाता है, तो गर्मी का बॉडी का टेम्परेचर बहुत अप होता, अप होता है। आप क्या करते हो, गर्मी में इतनी हीटिंग में इसको सीमन दे देते हो, सीमन देने का टाइम नहीं होता भी, सीमन गर्मी देने में, गर्मी में सीमन देने का टाइम नहीं होता। जब सीमन देते हो अंदर में इन्फेक्शन तो और बढ़ जाती है, दूसरा प्लस सीमन भी नहीं कंसीव होता है, प्लस गाय का दूध जो मिल्किंग है बहुत कम हो जाता है, बहुत कम हो जाता है। उस कम होने से तो उसका रीज़न भी हो जाता है एक दूध कम होने का। तो आप फिर बोलते हुए गाय ने और दूध कम कर देती है। तो मैं आपको बचा बताना चाहूँगा आपका किस कैसे बचाव कर सकते हैं इसका। आप इनको या तो आप फोगर सिस्टम लगा दो जो हमने लगाए हुए हैं, मैं पहले भी वीडियो में बहुत बोल चुका हूँ, ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, तीन हज़ार चार हज़ार का प्रोडक्ट है। आप एक अच्छे फोगर सिस्टम लगा दो ताकि इनका जो जो बॉडी का टेम्परेचर है वो मेंटेन कर सकें। और इनको ठंडी चीज़ें दी जाए। ठंडी चीज़ें क्या दी जाए, जो एक गाय ज़्यादा हाफती है, ज़्यादा हाफती है तो उनको बोलना चाहूँगा भी आप डॉक्टर के पास जाओगे वो बोलते हैं कैल्शियम दे दो, कैल्शियम में अपना काम करना है। और जो मैं अपना किसी भी कंपनी के साथ कोई टाई अप नहीं है, किसी के कोई नहीं, मैं आपको छोटी सी एग्जांपल देता हूँ क्योंकि मैं इसमें बहुत सारा प्रैक्टिकल करता हूँ, खुद के फार्म में प्रैक्टिकल करता हूँ। प्रोटीन सी प्रोटीन सी आता है, जो गाय ज़्यादा दिन में हाफती है, लालें बाहर निकालती है, जीभ बाहर निकालती है, उसको आप हंड्रेड एम एल पर डे दो, पाँच लीटर पिला दो, हंड्रेड परसेंट उसका बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन हो जाएगा और गाय आपकी हाफना बंद कर जाएगी। दूध की बात करें, जैसे ही मौसम ठंडा होएगा आपका दूध अपने आप अप हो जाएगा। गर्मी में आप दूध का लालच मत करो, अगर पाँच चार लीटर गाय दूध तोड़ती है तो वो आप सहन करो, उसको ऐसी ज़्यादा कोशिश मत करो। अगर दूध तोड़ती तो आप ज़्यादा फीड, फीडिंग बढ़ा देते हो, फीडिंग बढ़ाओगे तो उसका हीटिंग पॉइंट ज़्यादा हो जाएगा, हीटिंग पॉइंट ज़्यादा हो जाएगा तो आप एक उसका जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल बिगड़, बैलेंस बिगड़ा देते हो। अंदर का हीटिंग की वजह से बहुत सारे इसके ऑर्गेनिक जो अंदर के डैमेज हो जाते हैं, वो कैसे हो जाते हैं मैं छोटी सी एग्जांपल देता हूँ अपने में। हम ड्रिंक करते रहते हैं, करते रहते हैं, वो हमारी गुर्दे या किडनियाँ फेल कर देती है। आदमी फिर भी नहीं आता, फिर और जोर से करता है, फिर वो बिल्कुल सारे कुछ वॉश कर देते हैं, बिल्कुल फिर एंड फेंड हो जाता है, आदमी के शरीर में कुछ नहीं रहता। ऐसे ही जो फीडिंग आप देते हो ना, जब दूध कम हो जाता है, ज़्यादा बढ़ाते जाते हो तो इसका अंदर का सिस्टम खराब कर देती है। सबसे पहले इफेक्ट डालेगी वो इसके लीवर पे। जब गाय का लीवर खत्म हो गया उसके बाद इसकी बॉडी है जो उसको खान पीन लगना बंद हो जाएगा, खाना पीना लगना बंद हो जाएगा, तो उसके बाद इसकी बच्चेदानी कभी आप बच्चा कंसीव ही नहीं करेगी, क्योंकि जो गाय ने खाना पीना डाइजेस्ट करके आगे अपनी बॉडी को कुछ प्रोडक्ट परसेंटेज देना, कुछ गोबर के राही जो वेस्टेज है वो बाहर निकालनी, तो वो चीज़ें वहाँ पे बंद हो जाएंगी। क्योंकि जब आपका लीवर ही इनका डैमेज कर दिया आपने, तो जो खाएगी पीछे से सीधा डायरेक्ट निकालेगी, इसकी बॉडी में कुछ नहीं रुकने वाला। मैं भाइयों को बोलना चाहूँगा, अगर दो चार लीटर दूध कम हो गया तो क्या बात है, कुछ नहीं होता दो चार लीटर से। कितने रुपए, चालीस रुपए बिकता होगा, चार लीटर कितना एक सौ बीस रुपए का है। अगर आप दो महीने लॉस ले लोगे तो क्या है, आपको पूरा साल प्रॉफिट देने वाली है ये चीज़। तो इसी के माध्यम से आप अगर आपका गाय का थोड़ा बहुत टेम्परेचर अप भी होता है, उसको आप सिर में ठंडा पानी डाल दो, उसके टेम्परेचर नॉर्मल हो जाएगा। क्योंकि इस मौसम में तो बंदों का टेम्परेचर अप हो जाता है। गाय ये तो फिर भी गाय है, एक ही जगह पे बंद नहीं है। इसके ऊपर हम आ, आ, क्या कर सकते हैं, आदमी तो एसी में भी जाके रुक सकता है, तो ये एसी में तो नहीं रुक सकती। पर इसमें आप फॉगर सिस्टम लगा दो, चार के रुपये का फॉगर सिस्टम लगता है, जिसमें इनका टेम्परेचर मेंटेन हो जाएगा। अगर आपका एनिमल यंग है तो मैं अभी का आपको टेम्परेचर बता दूं, पंजाब का 44 के समथिंग है। मैं यंग एज एनिमल का प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं। 41 के समथिंग टेम्परेचर है, अभी पाँच बज के पचपन मिनट हो चुके हैं। फर्स्ट में गाय है, कोई फॉगर नहीं चल रहा, कोई फैन नहीं चल रहा, तो गाय बिल्कुल आराम से खड़ी है।
आज का हाईएस्ट कितना गया था दिखाना?
हाईएस्ट सर आज का आप चेक करो 44 के समथिंग मैंने दिन में चेक किया।
तो किसान भाई ये देख लो, आज का हाईएस्ट 42 के राउंड गया था, तो अभी भी 41 पे है।
कल फोर, कल 44 के समथिंग था सर टेम्परेचर। तो एनिमल यंग रहेगा, एनिमल को फूड अच्छा रहेगा, फूड अच्छा रहेगा। भी आप मिल्किंग का लालच कम करोगे दो महीने, इसको कोई ठंडी चीज़ें दोगे जैसे जौ हो गया, आ, पानी में आप ग्लूकोज डी मिला के पिला सकते हो, बहुत सस्ती है। नहीं आप पिला सकते तो शक्कर, शक्कर कैसे पिलानी है वो, वो बताना चाहूँगा। शक्कर और इमली ले लो आप। एक मैं देसी तरीका बताता हूँ जो मैं अपने फार्म में फार्मूला यूज़ करता हूँ।
शक्कर कई भाइयों को नहीं पता चलेगी तो गुड़ बोल देता हूँ, गुड़। गुड़ गुड़ ले लो और इमली ले लो। इमली से जिससे हमने हमारी सॉसेस बनती है, शादियों में पंजाबी भाषा में बोलेंगे जिसमें चटनी बनती है। तो एक बड़ा सा गड़ा ले लो, मिट्टी का बना हुआ गड़ा ले लो। उसमें क्या करो आप, ढाई के जी शक्कर डालो और एक के जी इमली डालो, उसको फुल पानी में भर दो, फुल पानी में भर दो। देसी नुक्ता भाइयों, मैं खुद फार्म में इस्तेमाल कर रहा हूँ। फुल पानी का भरोगे ना उसको, तो वहां पे दूसरे दिन उसको हर रोज एक लीटर गाय को पिलाओ उसका पानी। ना तो आपको कोई प्रोटीन सी देने की जरूरत पड़ेगी, जो कैल्शियम बाहर से लेके आते हो, ना गाय आपकी हाफी गई, ना आपकी गाय खराब होएगी, ना आपको उस गाय को फीवर होएगा, क्योंकि वो चीज़ें ऐसी है भी उनके आ, जो उसका बॉडी का टेम्परेचर है वो मेंटेन करेगी। मेंटेन करने से उसका जो रिलैक्सेबल फील होएगा, तो उसको एक वो खाना भी खुद खाएगी और उसका बॉडी स्ट्रक्चर भी सही रहेगा। क्योंकि गर्मियों के कारण गाय फिफ्टी परसेंट खाना छोड़ जाती है, फिफ्टी परसेंट खाना छोड़ जाती है, तो दूध तो उसने ऑटोमेटिक तोड़ना ही है, तोड़ना है। और आप अच्छे केयर करो एनिमल को, लीवर वगैरह टॉनिक वगैरह जरूर दो, इनकी अच्छे केयर करोगे तो बहुत बड़े लेवल का बिजनेस है। मैं फिर बोलना चाहूँगा, इसको छोटे लेवल का बिजनेस मत माना जाए, क्योंकि ये बिजनेस ऐसा किस्मत बदलते देर नहीं लगेगी। आज के टाइम में कोई बिजनेस ऐसा नहीं है भी मॉर्निंग का पैसा भी हाथ में, इवनिंग का पैसा भी हाथ में। जितनी मेहनत कर लोगे उतना पैसा हाथ में, मेहनत करने से उतना पैसा तो हाथ में जरूर आएगा। प्लस हमें इसको हम बड़े लॉन्ग टर्म से चला रहे हैं। अगर मैं गवर्नमेंट जॉब करूंगा तो मैं अपने लिए करूंगा, मेरे बच्चों के लिए वो गवर्नमेंट जॉब नहीं मिलेगी मेरे को। और ये बिजनेस ऐसा है, अगर आप खुद के लिए स्टार्ट कर रहे हो ना, तो आपके बच्चों बच्चों का भी इंटरेस्ट हो जाएगा, ये लॉन्ग टर्म पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहेगा, पता नहीं कितनी पीढ़ियों चलता रहेगा। और मेरी तीसरी पीढ़ी चल रही है इस बिजनेस में। मेरे दादाजी करते थे, फादर साहब करते थे, अभी हमारे माता जी संभालते हैं, हम खुद तीन भाई लगे हुए हैं, तो हमारी तीसरी पीढ़ी चौथी पीढ़ी चल रही है। क्योंकि अगर आपके पास फिफ्टी एनिमल हो गए ना, मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, तो आप कभी गवर्नमेंट जॉब की मुंह करके भी नहीं देखोगे, उस तरफ मुंह करके भी नहीं देखोगे गवर्नमेंट जॉब की तरफ, क्योंकि फिफ्टी एनिमल ने जो प्रॉफिट देना ना, वो आपका खुद का बिजनेस होएगा, किसी के पीछे जॉब नीचे नहीं काम करना पड़ेगा। तो आप खुद एनिमल रखो, पांच एनिमल से स्टार्ट करो, ज़्यादा नहीं मैं बोलूँगा, पांच एनिमल से स्टार्ट करो। एक फार्मर अच्छा चूज करो, जिसको भी आप चूज करोगे, जो कि आपको एक अच्छे एनिमल दे सके, यंग एज एनिमल दे सके, जिनका बॉडी वेट हैवी हो, जिनका जो सभी जगह सर्वाइव कर सके। तो ऐसे एनिमल आप लोगे तो कभी फेल नहीं होगे। यंग एज को बोलना चाहूँगा भी आओ, पांच एनिमल से निर्मल भाई मैं पाँच सौ एनिमल सेल कर देता हूँ सर्दियों में, वन मंथ का। पांच एनिमल से ना तो मैं अमीर होने वाला हूँ, ना आप गरीब होने वाले हो। पर हाँ, मेरे को हंड्रेड परसेंट मैं शॉर्ट ही लिख देता हूँ भी मेरे साथ वो फार्मर जरूर जुड़ने वाला है।
थिंकिंग अच्छी रखो, एनिमल बेस्ट लो, उनको एक बिजनेस समझ के चलो, बिजनेस समझ के चलो, तो आपका एक डेयरी फार्म लॉन्ग टाइम चला जाएगा। दूध के प्राइस ऐसा मत सोचो भी कम हो गए या ऐसा हो गया, दूध के प्राइस तो डे बाय डे बढ़ने भी उस टाइम भी मेरे को उस टाइम की जरूरत है जब हम नौ रुपये लीटर दूध डालते थे, नौ रुपये लीटर, तो आज तो फिर भी थर्टी फाइव हो गया। बड़ा तो है ना, घटा तो नहीं है ना। तो एनिमल कभी भी लॉस में नहीं लेके जाता, अपना खर्चा खुद निकालता है। गाय ऐसी है, पर आप एक ब्रीडिंग ही वाले एनिमल परचेजिंग करो, चाहे वो आप सर्दियों में कर रहे हो चाहे गर्मियों में कर रहे हो। फैट परसेंटेज की बात आ जाती है, कई भाई बोल देते हैं इसका 35 लीटर मिल्किंग है तो फैट परसेंटेज नहीं है। जो जनरेशन आ रही है ना, नेक्स्ट लेवल की जनरेशन आ रही है, उनका बोलना चाहूंगा उनकी फैट परसेंटेज भी फोर के समथिंग आ रही है। आप रमाडा बुल का डीपली जाऊंगा तो रमाडा बुल की फैट परसेंटेज पढ़ो कितनी है, फोर पॉइंट फाइव बताया हुआ उन्होंने। आ, मेले करवाते हैं जहाँ कई सारी बुक्स में लिखा है। तो इस गाय का जो टेम्परेचर भी थर्टी फाइव तक ये टेम्परेचर सहन कर पाती है। फोर्टी का टेम्परेचर है, फोर्टी फोर का टेम्परेचर करना इसके लिए मुश्किल हो जाता है, ये लिखा हुआ है। तो आप इसका टेम्परेचर जब अप होता है तो इसका बॉडी का टेम्परेचर भी अप हो जाता है। उसको ठंडा करने के लिए आप जो मैंने देसी नुक्ता बताया, इमली और शक्कर वाला जो यूज़ कर सकते हो, वो सबसे बेस्ट है। नहीं आप वो तैयार कर सकते हो मेहनत है, तो आप प्रोटीन सी हंड्रेड एम एल गर्मी गर्मी दो, गाय का बॉडी स्ट्रक्चर टेम्परेचर कम रहेगा। और दूसरा जो आप फीडिंग दूध ले रहे हो उसको फीडिंग को थोड़ी बहुत ही कम कर दो, एनिमल की दो महीने संभाल कर लो, आपको कोई लॉस में नहीं जाने वाला फार्म। ऐसे ऐसे केयर करोगे तो आपका एक डेयरी फार्म अच्छा चला जाएगा। हम आपके लिए टाइम निकाल के वीडियो बनाते हैं, नीचे कमेंट जरूर करा करो, नेगेटिव करो पॉजिटिव करो, वो आपके हाथ में है। Gurwinder Dairy Farm आपका डेयरी फार्म अपना डेयरी फार्म है। आपने बहुत अच्छा प्यार दिया, प्यार ऐसे नहीं दिया भी आपने गाय सेल करने लगा दिया मेरे को, जहाँ मेरे को एक यूट्यूब के माध्यम से फेमस बना दिया। आपने तो मेरे को उस लेवल पे पहुंचा दिया जिस लेवल पे पहुंचने के लिए अभी दस दस साल पंद्रह पंद्रह साल मेहनत कर रहे थे फार्मर। वो आपको ही पता मैं क्या बोलना चाहता हूँ। भी बहुत सारे फार्मर लगे हुए हैं जिनकी उम्र फोर्टी फोर्टी फिफ्टी फिफ्टी हो गई है, अभी तो वो स्टार्टिंग कर रहे हैं, अभी हम उस चैंपियनशिप में जाएंगे इंटरनेशनल में, वहाँ पे मेले जीत के आएंगे। आपकी ब्लेसिंग के सामने मैं थर्टी ईयर में, थर्टी टू ईयर में पंजाब में सबसे कम उम्र में वो मेला जीता है सर। तो कई भाइयों को लैंग्वेज की प्रॉब्लम रही थी, मेरे को भी इतना डीपली नहीं बताना चाहता। कोई भी बाइक को जहाँ गाय का टेम्परेचर मेंटेन नहीं हो, जहाँ गाय का फीवर नहीं टूट रहा, तो क्योंकि गर्मियों में फीवर तोड़ने की मेडिसिन ही अलग है। मेरे को एक बार आप कॉल कर लो, मैं आपको कॉल करने आपको गाइडेंस कर दूंगा, आपको बता दूंगा। तीन दिन की मेडिसिन होती है जो कि आपके घर पे पड़ी है, बिल्कुल सस्ती है। आप तीन दिन में गाय का फीवर टूट जाएगा, बॉडी टेम्परेचर मेंटेन हो जाएगा।
तो सभी बातों का ध्यान रखते हुए फिर आप एनिमल के इस लाइन में आओ। और कोई भी सवाल हो, कोई भी किस विषय पे वीडियो बनानी हो तो आप नीचे कमेंट करो, मैं आपके लिए हर टाइम हाजिर हूँ, क्योंकि मेरे लिए आप भगवान का रूप हो। प्यार बहुत करते हो आप, प्यार कैसे करते हो? Malwa Farm पे जब देखता हूँ तो सबसे ज़्यादा व्यूज़ आते हैं मेरे को वीडियो में, तो वो मेरे लिए प्यार ही आपका। जब रात को कमेंट पढ़ता हूँ, जो सुकून मिलता है, ब्लेसिंग मिलती है, वो मेरे लिए प्यार ही है। तो आप देख लो सर, इसमें तजर्बा आना बहुत मुश्किल काम है। मेरे को 12 साल और तीसरी पीढ़ी चल गई। तजर्बा, तजर्बे की बात मैं बता देता हूँ, क्योंकि हर रोज नया सीमन आ रहा है, नए नए से नए बुल आ रहे हैं। अगर तजर्बे की बात करें तो बोल देंगे पाँच साल के सीरे में तजर्बा आ जाता। पाँच साल में इसकी पूंछ के बारे में पता चलता आदमी को, इसकी पूंछ कैसे होनी चाहिए, कि जो मेरा मानना है। तो कई बारी दो साल में ही हम बोल देते हैं हम हम ब्रीडेड बन गए, टॉप लेवल पे पहुंच गए। वो चीज़ों को मत आप करो, एक ठंडे दिमाग से बिजनेस चलाओ, स्टेप बाय स्टेप चलो। फर्स्ट पौड़ी चढ़ो, फिर सेकंड पौड़ी चढ़ो, फिर थर्ड पौड़ी चढ़ो, एक एक करके पौड़ी चढ़ोगे तो ऊपर चढ़े जाओगे। अगर आप फर्स्ट में ऊपर लेवल वाली पौड़ी चढ़ोगे तो नीचे गिरना आपके लिए हंड्रेड परसेंट है। तो आओ हमारे साथ जुड़ो, हम आपके लिए खड़े हैं, आपके साथ हैं। तो आने वाले दिनों में आपको सीमनों के बारे में बताएंगे, आने वाले दिनों में आपको गाय की करेक्टरों के बारे में और ज़्यादा बताएंगे, और बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट लेके आ रहे हैं, बहुत अच्छे अच्छे फार्मूले लेके आ रहे हैं। और सभी भाइयों को स्पेशल thanks करता हूँ, धन्यवाद।